पहली नज़र में ये आपको मूली लगे, लेकिन ये मूली नहीं बल्कि सतावर है, जिसे उगा रहे हैं उत्तर प्रदेश में लखीमपुर के गाँव सैदरी के किसान जगतपाल वर्मा। उन्होंने सरकारी नौकरी से रिटायर होने के बाद पारंपरिक फसलों की जगह सतावर की खेती का फैसला किया। उनका ये प्रयोग सफल रहा। आज आठ साल बाद इससे उनकी कमाई लाखों रुपए में पहुँच चुकी है।
देश के और ज़िले के सभी किसानों को मैं यही कहना चाहता हूँ कि वो इस तरफ मुड़ें, इसको समझें, देखें और मैं भरसक कोशिश करूँगा, अगर कोई चाहता है तो मैं उसको हर तरीके से इसको समझा बता करके और उसको इसका प्रशिक्षण दे सकता हूँ।
सतावर को आयुर्वेदिक दवाएँ बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। 18 महीने में तैयार होने वाली इस फसल की बुआई मार्च से अप्रैल के बीच की जाती है। एक बीघा में औसतन इसकी पैदावार तीन क्विंटल रहती है, जिसकी बाजार में 30 से नब्बे हजार रुपए प्रति क्विंटल तक कीमत मिल जाती है। सतावर के पौधों को दो दो फीट की दूरी पर लगाया जाता है। इससे बीच की खाली जगह में सब्जियों की खेती करके अच्छा मुनाफा कमाया जा सकता है।
उसके बीच में जो जगह रहती है उसमें लहसुन या शलजम या प्याज या गोभी इस टाइप की जो ज़्यादा बड़ी ऊँची नहीं फसलें होती हैं वो कर करके हम इसमें बीच में लाभ कमा सकते हैं।
धान, गेहूँ या गन्ना जैसी फसलों में जहाँ ज्यादा पानी की जरूरत पड़ती है, वहीं सतावर की खेती में पानी की खपत बहुत कम है। कांटेदार होने के चलते इसे आवारा जानवर भी नुकसान नहीं पहुंचाते। अपने इस प्रयोग के चलते किसान तो उनसे सतावर की खेती सीखने आ ही रहे हैं, कृषि विभाग के अधिकारी भी जगतपाल के काम की सराहना कर रहे हैं।
जिस तरीके से बताया है उसी तरीके से हमने एक बीघे की तैयारी कर रहा हूँ लगाने के लिए। जिस तरीके से बताएँगे उस तरह से इसकी रोपाई और निराई करेंगे।
निश्चित रूप से प्रेरणा के स्रोत हैं इस जनपद के लिए। अन्य किसान भाइयों से अनुरोध है कि जरूर इस रास्ते आगे बढ़ें और अतिरिक्त आमदनी के स्रोत के रूप में इस सगंधा और औषधीय पौधों की खेती को अपनाएँ।
खेती में बढ़ता घाटा किसानों के लिए समस्या है, लेकिन जगतपाल जैसे किसान मिसाल हैं कि कैसे खेती में नए प्रयोग करके इस घाटे से छुटकारा पाया जा सकता है। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी से प्रभाकर शर्मा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, Swaraj Express.